नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के लिए Super Spicy Maggi की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं Super Spicy Maggi कैसे बनाते हैं। Super Spicy Maggi बनाने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। Super Spicy Maggi का एक पैकेट, आधा कप बारीक कटे हुए आलू, आधा कप बारीक कटे हुए प्याज, आधा कप प्याज की हरी पत्ती, कांदा पात, एक टेबलस्पून तेल, एक टेबलस्पून जीरा, स्वादानुसार लाल मिर्ची पाउडर, आवश्यकतानुसार पानी। तो चलिए Super Spicy Maggi बनाते हैं। सबसे पहले मैगी के पैकेट को लेकर इस तरह पैकेट को खोल लीजिए। मैगी के पैकेट में इस तरह मैगी और मैगी के मसाले वाले दो पैकेट है। अब इसे साइड में रख दीजिए। सबसे पहले गैस पर धीमी आंच पर कढ़ाई रख दीजिए। कढ़ाई को गर्म होने दीजिए। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए तब इस कढ़ाई में तेल डाल दीजिए। तेल को थोड़ा गर्म होने दीजिए। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तब इस तेल में जीरा डाल दीजिए। डाले हुए जीरे को चटकने दीजिए। जैसे ही जीरा चटकने लगे तब इसमें बारीक कट किया हुआ प्याज डालकर प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। अब इस भुने हुए प्याज में आलू डालकर आलू और प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। प्याज और आलू गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसमें एक गिलास या आवश्यकता अनुसार पानी डाल दीजिए और डाले हुए पानी को उबलने दीजिए। जैसे ही पानी उबल जाए तब इस पानी में प्याज की हरी पत्तियाँ डाल दीजिए। पानी में प्याज की हरी पत्तियाँ डालने के बाद हरी पत्तियों को थोड़ा पानी में रजने दीजिए। जैसे ही हरी प्याज की पत्तियाँ रच जाए तब इसमें पैकेट में से निकाली हुई मैगी डाल दीजिए और डाली हुई मैगी को एक चम्मच के सहायता से तोड़कर अलग कर लीजिए और इस तरह प्याज, आलू और पानी में मिक्स कर लीजिए। अब इस डाली हुई मैगी को पाँच मिनट तक धीमी आंच पर रजने दीजिए, जिससे इस मैगी में डाला हुआ पानी थोड़ा कम हो जाए। अब इस मैगी में स्वादानुसार लाल मिर्ची पाउडर डाल लीजिए। यह लाल मिर्ची मैगी में डालना ऑप्शनल है, क्योंकि इस मैगी में अलग से दो तरह के स्पाइसी तीखा और मसाले वाले पैकेट है। अगर आपको मैगी ज़्यादा तीखी चाहिए तो ही इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल दीजिए। अब इस मैगी को इस तरह लाल मिर्ची के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इस मैगी में इस तरह मैगी के पैकेट में से निकले हुए तीखा और मसाले वाले पैकेट को खोलकर इस मैगी में इन मसालों को डाल दीजिए और इन डाले हुए दोनों मसालों को इस मैगी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इस मैगी को इस तरह दो मिनट तक धीमी आंच पर अच्छे से हिलाते हुए मिक्स कर लीजिए, जिससे इस मैगी में डाले हुए प्याज, आलू और सभी मसाले इस मैगी में अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए, इस तरह मैगी में मसाले मिक्स हो चुके हैं।
देखिए, इस तरह Super/Spicy Maggi बनकर तैयार हो चुकी है। अब इस बनाए हुए मैगी को एक प्लेट में निकाल दीजिए। मेरे इस Super/Spicy Maggi बनाई हुई रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और मेरी दूसरी वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं एक और अगली नई रेसिपी के साथ। Thank you.